स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार रस्तोगी आज आपके सामने हम महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे खेल जगत के महत्वपूर्ण क्वेश्चन, और यह Current Affairs 2021 की है और यह सभी प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से वीडियो बनाई गई है। तो देखिए, ये आपके लिए क्वेश्चन जो हैं प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और यह वीडियो का फर्स्ट पार्ट है। तो देखिए, इसमें पहला पॉइंट है, पहली बार आधिकारिक ओलंपिक खेल के रूप में पेरिस ओलंपिक 2024 में शामिल किया गया। यानी कि कौन सा ऐसा खेल है जिसको 2024 के ओलंपिक गेम में शामिल किया गया है? तो इसका आंसर है ब्रेक डांस। यानी कि पहली बार आधिकारिक ओलंपिक खेल के रूप में पेरिस ओलंपिक 2024 में शामिल किया गया है ब्रेक डांस को। और इसके बाद पॉइंट है, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन प्रस्तावित कहाँ पर है? तो इसका आंसर है ओडिशा। यानी कि इसका आयोजन किया जाएगा भारत में। यानी कि पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन जो प्रस्तावित है वह भारत में ओडिशा राज्य में है। और इसके बाद पॉइंट है, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 भारत के इन शहरों में आयोजित किए जाएंगे। तो इसमें दो शहरों का नाम आया है आपका चर्चा में। पहला शहर है भुवनेश्वर और दूसरा शहर है राउरकेला। तो ये जो आपके दोनों शहर हैं यह ओडिशा राज्य में हैं। और इसके बाद पॉइंट है, वर्ष 2023 में पुरुषों के आईसीसी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी कौन करेगा? तो इसका आंसर है भारत। यानी कि वर्ष 2023 में पुरुषों के आईसीसी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका आंसर है आपका भारत। और इसके बाद पॉइंट है, इंडियन ओशियन आइलैंड गेम्स 2023 की मेजबानी कौन करेगा? ये करेगा आपका मेडागास्कर। यानी कि मेडागास्कर जो देश है आपका यह अफ्रीका महाद्वीप में लगता है। और ये आप ध्यान रखें कि इंडियन ओशियन आइलैंड गेम्स जो हैं 2023 वाले, यह ग्यारहवां संस्करण का आयोजन किया जाएगा 2023 में और इसकी मेज़बानी करेगा आपका मेडागास्कर। और इसके बाद हम देखते हैं आगे महत्वपूर्ण पॉइंट और कौन से हैं।
तो देखिए इसमें लिखा हुआ है, ये आपका पॉइंट रिपीट हो गया है इसमें, जैसे इसमें दे रखा है कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन किया जाएगा। और इसमें लिखा है कि भुवनेश्वर और राउरकेला, और ये दोनों शहर लगते हैं आपके ओडिशा राज्य में। और इसके बाद पॉइंट है, वर्ष 2021 में पुरुषों का आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप आयोजित किया जाएगा। तो ये आयोजित किया जाएगा भारत में। और इसके बाद इसमें लिखा है कि जापान में बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा। तो इसका आंसर है आपका 23 जुलाई से 8 अगस्त 2021 के मध्य। और इसके बाद पॉइंट है, जापान में पैरालंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा। तो इसकी आपका समय लिखा है इसमें कि 24 अगस्त से 5 सितंबर 2021 के मध्य। और इसके बाद पॉइंट है, एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष चुने गए, यानी कि ये चुने गए थे आपके 30 जनवरी 2021 को। और इसका आंसर है आपका जय शाह, और ये बने हैं बीसीसीआई के सचिव बनाए गए। और जी ये जो आपके नाम लिखा है जय शाह, यह है अमित शाह के बेटे हैं। ये क्वेश्चन आपका काफ़ी चर्चा में रहा है, इसलिए इसके चांस ज़्यादा हैं परीक्षा में आने के। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में आप लोग शेयर करें और आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो आपको ये कैसी लगी। और यह वीडियो का फर्स्ट पार्ट है, इसके बाद आपको सेकंड वीडियो प्रोवाइड कराई जाएगी इसी चैनल के माध्यम से। इसलिए जो लोग नए हों वह सब्सक्राइब कर लें हमारे इस चैनल को। तो ये ध्यान रखें आपकी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन किन दो शहरों में किया जाएगा? भुवनेश्वर और राउरकेला में, यानी कि राज्य कौन सा है? ओडिशा। और इसके बाद आपका पॉइंट है कि वर्ष 2021 में पुरुषों का आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन किया जाएगा भारत में। और इसके बाद है जापान में बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन होगा 23 जुलाई से 8 अगस्त 2021 के मध्य। और इसके बाद पॉइंट है जापान में पैरालंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा 24, यानी कि 24 अगस्त से 5 सितंबर 2021 के मध्य। तो इन सही पॉइंटों को आप लोग रिपीट कर सकते हैं, जितना आप रिपीट करेंगे आपके ये पक्के क्वेश्चन हो जाएंगे याद। तो देखिए इसके बाद इसमें लिखा है कि खेलो इंडिया के तहत पहले जास्कार शीतकालीन खेल एवं युवा महोत्सव 2021 का आयोजन लद्दाख में संपन्न हुआ है।
यानी कि इसका जो आंसर है 18 से 30 जनवरी 2021 के मध्य। यानी कि खेलो इंडिया के तहत पहले जास्कार शीतकालीन खेल एवं युवा महोत्सव 2021 का आयोजन लद्दाख में संपन्न हुआ है। और इसका आंसर है 18 से 30 जनवरी 2021। और इसके बाद पॉइंट है, महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज शतक लगाने वाली खिलाड़ी कौन बनी है? इनका नाम है सोफी डिवाइन। ये पॉइंट आपका पेपर में आ सकता है और इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है 14 जनवरी 2021 को। और यह जो है सोफी डिवाइन, यह न्यूजीलैंड की कप्तान हैं। और इसके बाद पॉइंट है, सोफी डिवाइन ने न्यूजीलैंड की घरेलू सुपर यानी कि स्मैश प्रतियोगिता में महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास का सबसे तेज शतक लगाया। और यह शतक लगाया है इन्होंने 36 गेंदों में, क्योंकि आपने देखा होगा प्रतियोगी परीक्षाओं में खेल जगत के क्वेश्चन लगातार पूछे आ रहे हैं और इसमें जो है Current Affairs के काफ़ी चर्चा में रहते हैं पॉइंट, इसलिए ये क्वेश्चन आपके पूछे आ सकते हैं परीक्षा में, चाहे आप तैयारी कर रहे हो PET की, PCS की, एनटीपीसी, रेलवे, सभी के लिए क्वेश्चन आपके बनाए गए हैं। तो ये ध्यान रखें आप। इसमें सबसे ज़्यादा जो मोस्ट मेन पॉइंट है आपका कि महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज शतक लगाने वाली खिलाड़ी बनी है सोफी डिवाइन और यह है न्यूजीलैंड की कप्तान है और इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है 14 जनवरी 2021 को। और इसमें यह भी लिखा है कि सोफी डिवाइन ने एक रिकॉर्ड कायम किया है और, और वह रिकॉर्ड है आपका कि 36 गेंदों में इन्होंने सेंचुरी लगाई है। और इसमें लिखा है कि घरेलू सुपर यानी कि स्मैश प्रतियोगिता में इन्होंने ये ख्याति प्राप्त की है। और इसके बाद हम देखते हैं आगे महत्वपूर्ण पॉइंट कौन से हैं। तो देखिए इसमें लिखा है कि फ्रेंच सुपर कप फुटबॉल प्रतियोगिता के 25वें संस्करण की विजेता टीम कौन सी है? तो इसमें आंसर है आपका पेरिस सेंट जर्मेन यानी कि पीएसजी, और इसका आयोजन किया गया था 13 जनवरी 2021 को। इसके बाद पॉइंट है नए एंटी ड्रॉपिंग ई लर्निंग यानी कि एडीईएल प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया गया है और इसका आयोजन किया गया था जनवरी 2021 में। तो इसका आंसर है आपका प्रश्न का बाडा द्वारा, यानी कि नए anti dropping e learning platform का शुभारंभ किसने किया है? बाडा के द्वारा किया गया है। और इसके बाद पॉइंट है टेस्ट क्रिकेट में 6000 रन बनाने वाले 11वें भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? तो इनका नाम है चेतेश्वर पुजारा और इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है 11 जनवरी 2021 में।
यानी कि टेस्ट क्रिकेट में 6000 रन बनाने वाले ग्यारहवें भारतीय बल्लेबाज बने हैं चेतेश्वर पुजारा। और इसके बाद पॉइंट है इंग्लैंड के सबसे बुजुर्ग, यानी कि इंग्लैंड के सबसे बुजुर्ग पुरुष टेस्ट क्रिकेट का, यानी कि क्रिकेटर का सत्तानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। तो इनका नाम है डॉन स्मिथ और इनकी डेथ हुई है 10 जनवरी 2021 में। ये पॉइंट आप ध्यान रखें कि इंग्लैंड के सबसे बुजुर्ग पुरुष टेस्ट क्रिकेटर का सत्तानवे वर्ष में निधन हो गया है और ये निधन हुआ है 10 जनवरी 2021 में। इनका नाम आप ध्यान रखें, परीक्षा में आ सकता है, डॉन स्मिथ नाम है इनका। ये वीडियो इस प्रकार बनाई गई है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा सहायता मिल सके प्रतियोगी परीक्षाओं में और इसी चैनल के माध्यम से सेकंड वीडियो आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो ये ध्यान रखें आप, पॉइंट आपके मोस्ट है कि फ्रेंच ओ यानी कि फ्रेंच सुपर का फुटबॉल प्रतियोगिता के 25वें संस्करण के विजेता कौन है? तो इसका आंसर है पेरिस सेंट जर्मेन। और इसके बाद पॉइंट है इसमें नए anti doping e learning platform का शुभारंभ किया गया है बाडा के द्वारा। और इसके बाद पॉइंट है टेस्ट क्रिकेट में 6000 रन बनाने वाले ग्यारहवें भारतीय बल्लेबाज बने हैं चेतेश्वर पुजारा और इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है 11 जनवरी 2021 में। और इसके बाद पॉइंट है इंग्लैंड के सबसे बुजुर्ग पुरुष टेस्ट क्रिकेटर का सत्तानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। इनका नाम है डॉन स्मिथ और ये इनकी डेथ हुई है यानी कि 10 जनवरी 2021 में। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि 2021 में जो परीक्षाएं होंगी आपकी, उसमें ये क्वेश्चन आपके पूछे आ सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि हम इसी प्रकार की नई नई वीडियो आपको इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराते रहेंगे। और जो लोग नए हों वह सब्सक्राइब कर लें हमारे इस चैनल को। धन्यवाद।